जब पूरी दुनिया करवट ले रही थी तो हमारी सनातन हिंदू धर्म दौड़ लिया था। ओहो क्या डायलॉग लिखा है यार, मतलब दिल जीत लिया भाई, लाजवाब। तो यार OMG 2 का ट्रेलर तो आ गया है, बट ये मूवी फिलहाल भारी संकट में है, क्योंकि इस मूवी में टोटल 35 कट्स लग चुके हैं। समझ रहे हो, मतलब 35 सीन को काटा गया है या फिर बदला गया है। इसके कारण मूवी कंटेंट पे काफी ज्यादा इम्पैक्ट पड़ सकता है, जो कि इस मूवी के लिए तो सच में अच्छा बात नहीं है, क्योंकि हर डायरेक्टर्स एंड राइटर्स की अपनी आइडियाज होती हैं और अगर उसी आइडियाज को ही बदल दिया जाए तो भाई वो कुछ अलग ही प्रोडक्ट बन जाएगा, जो कि सच में बनाने वालों को पसंद नहीं आएगा। और यहाँ वही हुआ है भाई, 35 सीन्स मायने रखते हैं। तो ये जानने से पहले कि इस मूवी में प्रॉब्लम क्या है, पहले ये जानते हैं कि इसकी स्टोरी क्या है और ये मूवी किस बारे में बात करेगी। तो जैसा कि ट्रेलर में देखने को मिलता ही है कि एक व्यापारी है जिसका अच्छा खासा बिजनेस चल रहा है, वो भगवान शिव का एक बड़ा भक्त भी है एंड उसकी एक हैप्पी फैमिली है, मतलब एक अच्छा खासा फैमिली मैन है। बट एक दिन उसका लौंडा जो कि चौदह पंद्रह साल का है, अपनी उभरती जवानी की एज में स्कूल के अंदर कुछ ऐसे वैसे कांड कर देता है जो नहीं करना चाहिए था, वही टीनेजर्स वाली हरकतें, एंड उसका वीडियो हो जाता है वायरल, जो कि आसपास के पब्लिक के साथ साथ स्कूल भी देख लेती है और स्कूल वाले इसे स्कूल से निकाल देते हैं, क्योंकि जो इसने किया वो स्कूल के गाइडलाइंस के खिलाफ थे। देन कांति सर मुदगल जी कहते हैं ऐसे कैसे, और इसके लिए वो कोर्ट जाते हैं, क्योंकि भाई अपने बच्चे की पढ़ाई किसको नहीं चाहिए, और वो स्कूल के अगेंस्ट एफ आई आर दर्ज करेंगे कि आपने हमारे बेटे को स्कूल से निकाला कैसे, क्योंकि कहीं ना कहीं तो स्कूल की भी गलती है, क्योंकि अगर आपके स्टूडेंट ऐसे काम कर रहे हैं तो आपने उन्हें सही शिक्षा नहीं दी, इसी कारण तो बच्चे ने ऐसा किया। अगर आप उसे सही शिक्षा दिए होते तो वो ऐसा नहीं करता। तो इस पे आप स्टूडेंट को पूरी तरह से ब्लेम नहीं कर सकते, विच मीन्स ये मूवी sex education के मुद्दे पे बात करेगी। और वैसे अगर देखा जाए तो sex education काफी ज्यादा सेंसिटिव टॉपिक है, वो भी खास करके इंडिया में। हाँ, ये टॉपिक दिल्ली मुंबई में उतना अनकॉमन नहीं होगा, बट भाई दिल्ली मुंबई में पूरी इंडिया नहीं आ जाती है। इंडिया में काफी ऐसी जगह है, काफी क्या लगभग सारे ही जगह, जहाँ sex education पढ़ाना तो छोड़ो, लोग बोलने में घबराते हैं। तो ये टॉपिक तो भाई काफी सेंसिटिव है और ऐसे टॉपिक पे कंट्रोवर्सी ना हो ये तो उम्मीद ही नहीं कर सकते। एंड इस मूवी का कंट्रोवर्सी है कि आपने इस मूवी को मंदिरों में शूट किया। नहीं, मंदिरों में शूट करना कंट्रोवर्सी नहीं है। प्रॉब्लम इससे है कि इस मूवी को ए सर्टिफिकेशन मिली है and A certified movies generally adult movies होती हैं एंड लोगों का कहना है कि आप एडल्ट मूवीज में हिंदू गॉड को नहीं दिखा सकते। This is the kind of disrespect to the Hindu beliefs. तो आई थिंक तुम लोग इतना समझ गए होंगे कि इस मूवी के साथ क्या प्रॉब्लम है और इसी कारण इस मूवी में 35 कट्स लगे हैं एंड कुछ चेंजेस भी हुई हैं। और हाँ, अगर ट्रेलर की और आगे बात करें तो भाई इसमें हमारे आदरणीय arun govil सर भी हैं, जो कि स्कूल के प्रिंसिपल के किरदार में दिखेंगे। वैसे इसके पहले रूमर आ रहे थे कि इन्हें श्री राम के रूप में देखा जाएगा, बट देखो शायद मूवी में क्या दिखाते हैं ये लोग, शायद दिखाई दे श्री राम के रूप में। और अगर ये सिर्फ प्रिंसिपल के भी रूप में है तो भाई मैं इनसे कुछ ज्ञानवर्धक चीजें उम्मीद करूंगा, ताकि ये कुछ ऐसा बोले जिसपे मूवी का इम्पैक्ट पड़ सके लोगों पे। और हाँ, मैं खास करके arun govil सर को लेकर एक्साइटेड भी हूँ। खैर, तुम्हारा क्या कहना है इस मुद्दे पे और ये जो कंट्रोवर्सी है पूरा इसके बारे में तुम मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक करो and do subscribe if you are new here. Till the next video, be happy, be sexy and keep watching CK Cinematic Universe.